हेलो एवरीवन, पिछले वीडियो में हमने वेवल योजना के बारे में चर्चा की थी और इस वीडियो में हम उसी के क्रम में Shimla sammelan पर चर्चा करेंगे। Shimla sammelan जो 25 जून 1945 को वेवल योजना पर विचार विमर्श करने के लिए आयोजित किया गया था। शिमला उस समय ब्रिटिश सरकार की ग्रीष्मकालीन राजधानी था और इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए ब्रिटिश सरकार ने कांग्रेस के गिरफ्तार कार्यकारिणी समिति के सदस्यों को 16 जून 1945 को मुक्त कर दिया, जो अगस्त क्रांति के समय गिरफ्तार किए गए थे, और गांधी को 1 मई 1944 को पहले ही उनकी बीमारी के का-, के कारण मुक्त कर दिया गया था। तो 25 जून 1945 को Shimla sammelan एक आशामय वातावरण में प्रारंभ हुआ और इसमें लगभग 22 सदस्यों ने भाग लिया। इन 22 सदस्यों में प्रमुख थे जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, जिन्ना, इस्माइल खां, अबुल कलाम आज़ाद, खान अब्दुल गफ्फार खां, तारा सिंह इत्यादि। अब यहाँ एक चीज़ ध्यान देने की है कि गांधी, गांधी हालांकि इस समय शिमला में थे, लेकिन उन्होंने इस सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। अब आगे देखिए, वायसराय ने कार्यकारिणी परिषद के निर्माण के लिए भारतीय सदस्यों की एक सूची मांगी। कांग्रेस अध्यक्ष मौलाना आज़ाद ने इन सदस्यों के नामों की सूची दे दी। मौलाना आज़ाद ने 3 कांग्रेसी हिंदू, 3 लीगी मुसलमान और 2 कांग्रेसी मुसलमानों के नाम प्रस्तुत किए। इससे मुसलमानों को ध्यान दीजिए, जो मौलाना आज़ाद या कांग्रेस ने लॉर्ड वेवल को नाम दिए, उसमें तीन कांग्रेसी हिंदू, तीन मुसलमान, दो कांग्रेसी मुसलमान, यानी कि कुल मिलाकर पाँच मुसलमान के नाम प्रस्तुत किए। इससे मुसलमानों को उनकी जनसंख्या के अनुपात से भी बहुत अधिक प्रतिनिधित्व प्राप्त हो रहा था और हिंदुओं को कम। जबकि वेवल योजना में ये प्रावधान था कि हिंदू व मुसलमानों को बराबर का प्रतिनिधित्व दिया जाएगा, जो भी मुसलमानों की जनसंख्या की तुलना में ज़्यादा था। और यहाँ तो कांग्रेस ने उनको और ज़्यादा प्रतिनिधित्व प्रदान कर दिया था। लेकिन इसके बाद भी, इसके बाद भी जिन्ना को बड़ी आपत्ति रही और उसने फिर से अपनी टांग अड़ा दी। जिन्ना कांग्रेस अध्यक्ष मौलाना द्वारा दी गई सदस्यों की सूची को मानने को तैयार नहीं थे। जिन्ना का कहना था कि मुस्लिम लीग ही, मुस्लिम लीग ही मुसलमानों का प्रतिनिधित्व करती है और कार्यकारिणी के पाँचों मुस्लिम सदस्य सिर्फ मुस्लिम लीग के ही होंगे और मुस्लिम लीग ही उनका चुनाव करेगी, न कि कांग्रेस। ना तो कांग्रेस मुसलमान सदस्यों का चुनाव करे, ना ही कांग्रेसी मुस्लिम इस कार्यकारिणी परिषद में शामिल किए जाएं। तो ये थी जिन्ना की मांग। लेकिन कांग्रेस इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं थी। यह मानना कांग्रेस के लिए संभव ही नहीं था। जिन्ना की बात मानने का अर्थ था कि कांग्रेस हिंदू संस्था है और वह केवल और केवल हिंदुओं का प्रतिनिधित्व करती है। कांग्रेस में कई ख्याति प्राप्त मुस्लिम सदस्य भी थे। तो जिन्ना की बात मानने का मतलब था कि इन कांग्रेसी मुस्लिम लोगों को कोई प्रतिनिधित्व वायसराय की कार्यकारिणी में प्राप्त नहीं होगा। अब इनमें भी प्रमुख नेता थे कांग्रेस अध्यक्ष मौलाना आज़ाद, खान अब्दुल गफ्फार खां, इस्माइल खां। अगर किसी सूरत में कांग्रेस जिन्ना की बात मान भी लेती है तो कांग्रेस के मुस्लिम सदस्यों का क्या?
अब देखिए आगे, कांग्रेस ने जिन्ना की मांग को नहीं माना, क्योंकि कांग्रेस का मानना था कि वह केवल हिंदुओं की संस्था नहीं है, अपितु मुसलमानों की भी संस्था है और उनका प्रतिनिधित्व वह दो कांग्रेसी मुसलमानों द्वारा करना चाहती है। और यदि जिन्ना मुसलमानों की सूची तैयार करते हैं तो उसमें पाँच नहीं, सिर्फ तीन ही मुसलमान सदस्य होंगे। वेवल योजना के अनुसार हिंदू मुसलमानों को बराबर प्रतिनिधित्व मिला था। जिन्ना इस बात के लिए तैयार नहीं हुए। इस प्रकार जिन्ना की हठधर्मिता की चट्टान से, जिन्ना की हठधर्मिता की चट्टान से टकराकर Shimla sammelan चूर-चूर हो गया, जो 22 सदस्यों के साथ शुरू हुआ था। इस कारण लॉर्ड वेवल ने 14 जुलाई 1945 को सम्मेलन को भंग करने की घोषणा कर दी। इस प्रकार वैधानिक गतिरोध को दूर करने की एक और चेष्टा निष्फल हो गई। सफलता और असफलता की कुंजी एक बार फिर मुस्लिम लीग के हाथ में रही। अब इस योजना की असफलता क्यों हुई या यह योजना असफल क्यों हुई, क्या कारण थे? तो देखिए, इस योजना के बारे में कहा जाता है कि यह योजना एक विकृत दिमाग की उपज थी, जिसमें हिंदुओं के साथ अन्याय किया गया था। हिंदुओं के बराबर मुसलमानों को प्रतिनिधित्व दिया गया, जबकि हिंदुओं की जनसंख्या मुसलमानों की जनसंख्या से डबल से भी ज़्यादा थी। मुस्लिम लीग को विशेषाधिकार दिया गया। लॉर्ड वेवल यह मानते थे कि मुस्लिम लीग की सहमति से ही अंतरिम सरकार बनी, तो मुस्लिम लीग को ये विशेषाधिकार क्यों? तीसरे, तीसरी असफलता का कारण था कि ब्रिटिश सरकार का उद्देश्य समस्या को सुलझाना नहीं था। यह सब देखने के बाद यही लगता है कि ब्रिटिश सरकार का सद, ब्रिटिश सरकार का उद्देश्य भारतीय राजनीतिक गतिरोध को सुलझाना नहीं था, यह मात्र एक दिखावा था, जो दिखावा ब्रिटिश सरकार को दबाव के कारण करना पड़ा। एक तरफ मित्र राष्ट्रों का दबाव जैसे कि अमेरिका, रूस, दूसरी तरफ जापान के आक्रमण का खतरा, तीसरी तरफ सुभाष चंद्र बोस का खतरा और चौथा था भारतीयों का सहयोग पाना। इन सब वजह से ब्रिटिश सरकार ने यह एक छलावा भारतीयों के सामने रखा। तो कुल मिलाकर यही कहा जा सकता है कि इस इस योजना और सम्मेलन से ब्रिटिश सरकार की नीति का पर्दाफाश हो गया। यह स्पष्ट हो गया कि ब्रिटिश सरकार भारतीयों को स्वशासन देना ही नहीं चाहती, भारतीयों के राजनीतिक गतिरोध का अंत करना ही नहीं चाहती। वो सिर्फ और सिर्फ फूट डालो और राज करो की नीति पर ही अमल करना चाहती है। वो किसी भी सूरत में भारतीयों को भारतीयों का शासन, भारतीयों का देश नहीं सौंपना चाहती और इसी इसी उद्देश्य की वजह से भारत ये योजना शायद असफल हो गई और भारतीयों का राजनीतिक गतिरोध यथावत बना रहा। अब आगे आगे ब्रिटिश सरकार ने कौन सी योजना रखी भारतीयों को मनाने की, या किस तरह से ब्रिटिश सरकार भारतीयों को स्वशासन की ओर लेके गई, यह हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।